तो Finally Joy Boy reveal हो चुका है, क्योंकि One Piece Chapter 1122 आ चुका है, जो कि इतना अमेजिंग है कि इसे पढ़ते वक्त मुझे गूजबम्स आ गए थे, जिसमें हमें जॉय बॉय तो देखने को मिलने ही वाला है, बट साथ में इमित वर्सेस गोरोसे भी है, और हम ये भी देखेंगे कि कैसे इमित की वजह से नाचजूरो मरते मरते बचा है, और इसमें ब्लैक बियर्ड और कोबी भी है। तो शुरू करते हैं चैप्टर के टाइटल से, जिसका नाम है when the time is right, और ये रिफर करता है इमित के हाकी अटैक को रिलीज करने से, जिससे वो गोरोसे को हरा तो देता है, जो कि हमने लास्ट वीडियो में ही देखा था। बट पॉइंट ये है ना कि इमित ने वो हाकी अभी क्यों यूज की, या फिर उसके अंदर वो हाकी कैसे आई, इसकी पूरी स्टोरी हम इस चैप्टर में आगे देखने वाले हैं। बट उससे पहले हम इसके कवर पेज की बात करते हैं, जो कि ओडा सेंसे ने एमएचए के ऑथर कोहे होरिकोशी को डेडिकेट किया है। बट क्या आपको पता है ओडा सेंसे ने इस कवर में स्मोकर को ही क्यों ड्रॉ किया है? क्योंकि देखो हम सब जानते हैं कि स्मोकर वन पीस में इतना मेन कैरेक्टर तो है नहीं, बट स्टिल ओडा सेंसे ने उसे इसलिए ड्रॉ किया है क्योंकि आज से लगभग 22 साल पहले, मतलब 2002 में जब एमएचए के ऑथर 15 साल के थे ना, तब उन्होंने यही स्मोकर की ड्राइंग सबमिट की थी, तो इसलिए ओडा सेंसे ने यही सेम ड्राइंग निकाल के उन्हें डेडिकेट की है। एनीवेज, तो चैप्टर स्टार्ट होता है लोगों के रिएक्शन से, जहां हम लोगों के काफी मिक्स रिएक्शंस देख सकते हैं। जैसे कि नॉर्मल सिटीजन्स तो डर रहे हैं कि कहीं उनकी भी कंट्री ना डूब जाए, बट वही पायरेट्स इस बात से खुश है क्योंकि उन्हें इसमें दुनिया पर कब्जा करने की अपॉर्चुनिटी दिख रही है। पर मेरी समझ में तो ये नहीं आ रहा कि अगर दुनिया ही नहीं बचेगी तो ये लोग कब्जा किस पे करेंगे। फिर हम मरीन हॉस्पिटल का सीन देख सकते हैं, जहां हमने लास्ट टाइम स्वॉर्ड मेंबर्स को रिकवर होते देखा था, और इस बार भी हम कोबी को देख सकते हैं जो बेड पर बैठा है और बैंडेजेस में लिपटा है, और कोबी उस टाइम के बारे में सोच रहा है जब लूफी ने उससे पायरेट किंग बनने के बारे में बताया था, और कोबी ने लूफी से पूछा था तुम जानते भी हो कि पायरेट किंग बनना क्या होता है। पर प्रेजेंट में कोबी डिसाइड कर लेता है कि वो लूफी को पायरेट किंग बनने से रोकेगा, और वो कहता भी है कि लूफी सान, मैं तुम्हारे सपने को सच नहीं होने दे सकता, और मुझे कोबी का ये डिसीजन यहाँ पर गलत लग रहा है, कॉज वेगापंक ने कहा था कि इस दुनिया का फ्यूचर वन पीस को ढूंढने वाला डिसाइड करेगा, और कोबी जानता है कि लूफी कितना प्योर हार्टेड पर्सन है और उसने कोबी के लिए क्या किया है, बट फिर भी उसे लूफी पर भरोसा नहीं। एनीवेज, फिर हम कराईबारी आइलैंड का सीन देख सकते हैं, जहां बग्गी सामा अपने सबऑर्डिनेट्स को मोटिवेशनल स्पीच दे रहे हैं। बग्गी सामा कहते हैं कि क्या ये दुनिया मेरी होगी? नहीं नहीं, ऐसा बोलो कि ये दुनिया हमारी होगी। और ये सुन के सारे ही क्रॉस गिल्ड के सबऑर्डिनेट्स बग्गी सामा के लिए चीयर करने लगते हैं, बट क्रोकोडाइल गुस्सा होकर बग्गी को नीचे बैठने के लिए कहता है। फिर हम कटरीना डिवॉन और वैन ऑगर को देख सकते हैं जो बिहेव की तरफ जा रहे हैं, बट कटरीना ब्लैक बेड को कॉल करती है और करीबू के बारे में बताती है कि करीबू के पास कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है, बट वो ये कह रहा है कि वो इन्फॉर्मेशन वो सिर्फ आपको मिलके ही बताएगा, बट अगर आप चाहो ना तो मैं उसे अभी खत्म कर सकती हूँ। बट टीच कहता है उसे मेरे पास ले आओ, मैं सुनना चाहता हूँ कि वो क्या बताना चाहता है, और अगर मुझे इन्फॉर्मेशन अच्छी नहीं लगी तो मैं उसे मार दूंगा, जिससे ब्लैक बियर्ड को तो दो एंशिएंट वेपन की लोकेशन के बारे में पता चल ही जाएगा, but I don't think Blackbeard अपना प्लान चेंज करके पहले एंशिएंट वेपन्स के पीछे जाएगा, अनलेस लास्ट पोनीग्लिफ के लिए उन्हें किसी एंशिएंट वेपन की जरूरत हो।
Then मुझे करीबू के लिए थोड़ा डर लग रहा है क्योंकि वो जिसके भी साथ रहता है ना उसे मारने का ट्राई करता है, तो ऐसे ही अगर वो ब्लैक बेड को मारने का सोचेगा भी ना तो ब्लैक बेड उसे खत्म कर देगा। फिर हम एगहेड का सीन देख सकते हैं जहां पर वेगापंक का मैसेज फिर से कंटिन्यू होता है। भाई यार इसको कोई चुप कराओ, कितनी बार मैसेज कंटिन्यू डिसकंटिन्यू कर रहा है। एनीवेज तो वेगापंक कहता है कि यही सच है और जैसे वो कहता है जॉय बॉय तो वॉरक्यूरी इमित पर अटैक करता है और फाइनली ट्रांसमिशन डेंडेन मुशी को डिस्ट्रॉय कर देता है, जिससे कि फाइनली वेगापंक का मैसेज खत्म हो चुका है। और गाइस क्या आपको याद है कि लास्ट चैप्टर में हमने जोरो को गुस्से में देखा था, तो वो इस नाचजोरो की वजह से था, कॉज नाचजोरो अभी भी सनी का पीछा कर रहा है और मुझे नहीं लगता कि नाचजोरो को अपनी जिंदगी से प्यार है। भाई ये क्यों बार बार अपनी मौत के पीछे आ रहा है। जैसे लास्ट चैप्टर में सैटन आया था तो बोनी और लूफी ने अपने कॉम्बो अटैक से उसे काफी डैमेज कर दिया था, इसलिए अब इस चैप्टर में वो शोर पर हील हो रहा है। बट हम इस चैप्टर में बोनी को नहीं देख सकते, बट हम एक बहुत ही अमेजिंग डबल पेज देख सकते हैं जिसमें जुपिटर, नाचजोरो और वॉरक्यूरी को दिखा है जो एल्बाप शिप और थाउजेंड सनी के पीछे पड़े हैं। और मैं सही में कह रहा हूँ कि इस मोमेंट पे जोरो इसको काट ही देता, बट तभी इमित अपने वेस्ट के पास से कुछ निकालता है जो हम क्लियरली तो नहीं देख सकते। फिर इमित कहता है I am sorry Joy boy, मुझे पता है कि तुम मर चुके हो पर वो बिल्कुल तुम्हारी तरह दिखता है, इसलिए उसे देखकर मुझे उस दिन की याद आती है। और इमित ये भी कहता है कि I am sorry Joy boy, मैं तुम्हें किंग नहीं बना पाया। फिर इमित लूफी से पूछता है कि तुम्हारा नाम क्या है और लूफी भी जवाब देता है I am Monkey D Luffy, the man who will become the pirate king. जो सुन के इमित लूफी के नाम में डी नोटिस करता है और इमित उस वेस्ट की चीज को खींचता है जिससे उसकी बॉडी के अंदर एक रस्सी होती है ना, उसकी गांठ खुल जाती है और इमित की बॉडी से अचानक से जायंट ब्लैक लाइटनिंग निकलने लगती है जिससे बहुत से मरीन्स बेहोश होने लगते हैं। और लूफी भी इस लाइटनिंग को देखकर शॉक होता है और पूछता है कि यह कॉन्करर हाकी है, बट इमित कहता है हे लूफी thank you मुझे फिर से एक बार नॉस्टैल्जिक रिदम सुनाने के लिए, ये मुझे उन दिनों की याद दिलाती है। फिर हम एक बहुत ही एपिक डबल पेज में देख सकते हैं कि इमित की बॉडी से एक super massive conqueror haki attack निकल रहा है जो पूरे एगहेड को अफेक्ट कर रहा है और हम एक ह्यूज ब्लैक लाइटनिंग को तो देख ही सकते हैं, बट साथ में पूरा समंदर भी हिल रहा है। फिर इमित कहता है प्लीज मरना मत, मैं तुम्हें मरने नहीं दूंगा। फिर हम वाइस एडमिरल्स को भी देख सकते हैं जो कि बेरली उस कॉन्करर हाकी को रेजिस्ट कर रहे हैं और उन्हें एक परसेंट भी आइडिया नहीं कि इतनी स्ट्रॉन्ग हाकी किसकी है। Then ये अटैक सारे गोरोसे को उड़ा देता है और उन्हें अपने ह्यूमन फॉर्म में ट्रांसफॉर्म कर देता है, जिसके बाद जुपिटर, वॉरक्यूरी और नाचजोरो सीधे मारीजॉज में आते हैं और हम देख सकते हैं कि उनकी हालत काफी खराब है। और हम मारीजॉज में मार्स को भी देख सकते हैं जो शायद लूफी के अटैक से यहाँ आया होगा, कॉज टीम रॉकेट बनने के बाद वो दिखा ही नहीं था। बट सैटन अभी भी एगहेड पे ही है कॉज वो टेलीपोर्ट होके नहीं आया था।
फिर हम मारी जॉज में फ्लावर रूम का सीन देख सकते हैं जहाँ ईमो अपने घुटनों पर बैठकर चिल्ला रहा है और हम यहाँ पर ये भी देख सकते हैं कि वो जॉय बॉय के बारे में सोच रहा है। फिर थाउजेंड सनी फाइनली समंदर में लैंड होती है और हम उसे एल्बफ शिप के साथ एगहेड से दूर जाते हुए देख सकते हैं और वो लोग काफी दूर भी आ चुके हैं, जिसका मतलब ये है कि एगहेड आर्क फाइनली खत्म हो चुका है। बट दोनों ही शिप में सभी लोग एक ही चीज के बारे में सोच रहे हैं कि अचानक से सारे ही मॉन्स्टर्स यानी गोरोसे कहाँ चले गए। यहाँ तक कि जायंट्स भी बहुत कंफ्यूज है और वो पूछते हैं कि एक रोबोट हाकी कैसे यूज कर सकता है और उस हाकी से लोग गायब कैसे हो रहे थे। फिर हम एगहेड का सीन देख सकते हैं जहाँ सैटन खड़ा है और उसके सामने इमित की बॉडी पड़ी है। फिर हम एक फ्लैशबैक देख सकते हैं जिसमें इमित और जॉय बॉय है। जॉय बॉय किसी आइलैंड पर एक हिल पर खड़ा है और वो इमित से बात कर रहा है। अब देखो मुझे तो ये आइलैंड वानो जैसा लग रहा है बट शायद मैं गलत हो सकता हूँ और ये एल्बाप हो सकता है या फिर लाफ्टेल या फिर कोई और आइलैंड। और जॉय बॉय का अभी भी सिलेउट ही दिखा रहा है बट हमें सिलेउट को देख के ये पता चल रहा है कि उसने स्ट्रॉयट और कोट पहना है जो कि मुझे एग्जैक्ट लूफी के वानो रेड वाले आउटफिट जैसा लग रहा है। और भाई जॉय बॉय भी एग्जैक्ट लूफी जैसा ही दिख रहा है, जिससे हम ये अंदाजा लगा सकते हैं कि लूफी, रॉजर और जॉय बॉय एग्जैक्ट सेम ही दिखते हैं। Then अगर हम ठीक से देखें तो जॉय बॉय के एक हाथ और पैर नकली लग रहे हैं, मतलब वो नहीं पुराने पायरेट्स का होता था कि अगर उनका हाथ या पैर नहीं है ना तो उसकी जगह पर हुक या फिर लकड़ी का पैर लगाते थे, और अगर लकड़ी का पैर और हुक दिखा दिया है ना तो शायद से जॉय बॉय की एक आंख भी नहीं हो और वो उस पर आई पैच लगाता हो। और ओडा सेंसे ने कहा था कि अगर आई पैच वाला पायरेट दिख जाए ना तो समझ लेना वन पीस एंड होने वाला है। तो जिसके बारे में ओडा सेंसे बात कर रहे थे ना तो शायद वो आई पैच वाला पायरेट जॉय बॉय ही हो। Then हम इमित के कपड़े भी देख सकते हैं जिसने एकदम जायंट्स जैसे कपड़े पहने हैं जो एकदम ब्रॉगी के कपड़ों जैसे लगते हैं। फिर जॉय बॉय इमित से कहता है कि याद रखना इमित, सिर्फ तभी जब सही वक्त आएगा। और इमित पूछता है सही वक्त कब आएगा। फिर जॉय बॉय कहता है कि मैं अपनी सबसे पावरफुल हाकी को कंप्रेस करके तुम्हारे अंदर सील करने वाला हूँ, क्योंकि किसी दिन मैं मर जाऊंगा बट तुम मुझसे कहीं ज्यादा जीने वाले हो, और फिर एक ऐसा भी दिन आएगा जब मैं तुम्हारी हेल्प करने के लिए वहां मौजूद नहीं रहूंगा। तो इमित कहता है मैं ऐसा नहीं चाहता। तो जॉय बॉय कहता है जब तुम्हारी या तुम जिन्हें प्रोटेक्ट करना चाहते हो ना उनकी जान खतरे में हो तब इसे यूज करना, वही राइट टाइम होगा, और जब वो टाइम आएगा ना तो ये गांठ खोल देना। जिस पर इमित पूछता है जब ऐसा टाइम आएगा तो क्या तुम मुझे बचाने आओगे? तो जॉय बॉय कहता है हाँ सही कहा, जैसे मैं हमेशा तुम्हें बचाने आता हूँ ना वैसे ही तब भी मैं पास से आकर तुम्हें बचाऊंगा। जिसे सुनकर इमित की आंखों में जो लाइट्स होती है ना वो अपना शेप चेंज कर लेती है, क्योंकि जॉय बॉय ने जो कहा ना उसे सुनकर इमित बहुत ही खुश होता है। फिर इमित जॉय बॉय को thank you कहता है और कहता है इससे ऐसा लग रहा है कि तुम मेरे साथ ही रहोगे। तो जॉय बॉय कहता है ऑफ कोर्स, पर मैं बहुत ही आगे की मतलब फ्यूचर की बात कर रहा हूँ। फिर हम प्रेजेंट का सीन देख सकते हैं जहाँ इमित की आंखों की लाइट अब बंद हो चुकी है और हम यहाँ पर एडिटर का मैसेज भी देख सकते हैं कि वो अपनी मीठी यादों के साथ सो गया। तो गाइज अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो ना तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना। और हाँ, नेक्स्ट वीक जापान में समर हॉलीडे ब्रेक होने की वजह से मैगजीन ब्रेक है, बट शायद से स्पॉइलर आ सकते हैं, तो उन्हें मिस ना करने के लिए चैनल को अभी Subscribe करके बेल आइकन दबा देना। और अगर आपने पिछली वाली वीडियो नहीं देखी है ना तो आप उसे यहाँ से देख सकते हैं।